हेलो दोस्तों सब्सक्राइब का हमरी एक और न्यू क्रिकट 22 की वीडियो में आज हम खेलने वाले इंडिया विचिस न्यूजिलेंड का थार्ट ओडिया मैच वह भी संजू सेम्शन के साथ यह वीडियो काफी अमेजिंग वने वाली है तो अभी से ही आप इस चैनल को सब्स काफी अच्छी बेटिंग करी तैन अभी 56 रन पे तीन वीडियो में गिरने के बाद अभी संजू सेम्शन की बेटिंग आ चुकी है तो लिए काफी बड़ा लक्षे 311-1 रन का फर्स बॉल हमारा फर्स बॉल काफी अच्छा कहला विगा संजू सेम्शन ने तो गाइज से पेहली बाउंट्री आई अमरे बल्ल्या से तो गाइस अभी अमरे साथ केल रहे है सुर्य कुमर यादाओ जिसमें 27 रन बनाया 36 बोल पे इस बार भी स्टेट राइर केला है इस बार फ्रेंट पूर्ट में काफी अच्छा पंच किया वर चार रन मिल जाएगे दो बेक टु प्रेंट है एक बार फिर से चोका लगा दिया है संजू सेमसन ने टीम साथी को कुछ इस पकर से है है इस बार काफी अच्छा बोलता टीम साथी का आउट स्विंग गेम इस बार तो शिदी रही इसलिए दो बेक-टु-बेक पर काफी खराब फिल्डिंग और संद्यों सेमसन को इस खराब फिल्डिंग के बज़र से चार रन मिल गए अभी इस बार पंच किया है पर यार एकी रन मिला हमें अभी सूरिय कुमर याद हूँ काफी स्लो केल रहे हैं हमारे साथ 49 गेंदों में 34 रंस बनाए उसने इस बार पर हम तो स्लो नहीं खेलने वाले कुछ इस प्रकर से खेलने वाले एक बार फिल्ड राव तो कहला है पर सीथा फिल्डर के याथ में जाएगा तो गाइज अभी देखते हैं सूरिय कुमर याद हूँ हमसे पहले 50 बनाते हैं कि हम सूरिय कुमर याद हूँ 36 रंस पे खेल र आए चार रन मिल जाएगा स्ट्रेट बाउंटरी काफी छोटी है इसलिए मैं आस्टानी से चार रन मिल रहे हैं स्ट्रेट ड्राव खेल के हुए इस बार काफी अच्छी बोल तो अधी पर काफी अच्छा स्वाट खेला संजू सेमसन ने और आग इस में एक बात आपको ब चले मिलेगी और आपने फोलो किया होगा तो आपका नाम भी इस वीडियो के बाद सबसे अंत में आपका नाम आएगा और कमेंड बोक्स में भी आपका नाम पीन किया जाएगा इस्टा वाला अकाउंट को प्लीज अमरे इस्टा आईडी को फोलो भी कर दो अब इसी दी काफी इसा सोट के लाए यहां पे सैंजू सेंचन में चार रंग बटाली एक बार फिरसे कावरडराव खेलके दोस्को अभी देखते ही देखते हम 24 गेंद हुमें 40 रंच पे खेल रहे है अभी इस बार भी cover रहे के लाए इस बार भी 4 रन मिल जाएगा भाई इस मेज में तो काफी ज्यादा cover रहे के चलते है तो के मिल रहे हमें इस अभी सुरिय कुमर यादा भी काफी attacking खेल रहे है 44 रंस पे खेल रहे है वो हमारे साथ इस बार काफी अच्छा पूल सोट के लाए फाइन लेक की और पर एकी रन मिला हमें जाएज अभी सुरिय कुमर यादा और संजू सेमसन दोनों ही अच्छे फॉर्म में दिख रहे है इस में चुने सुरिय कुमर यादा भी 46 रन पे बहुत चुके और अब भी आएका चार मिल एक से दस चोके लगाए हमने तो गाइज अभी जीमी निशम का फर्स्ट बॉल है 23rd ओवर चल रहे है और इंडिया का स्कूर हुआ है 173 रंस पे फोर त्री विकेट्स काफ यर्ट चा स्ट्रेंट रहे कहला है एक बार फीड से इस बार उठा के कहला है संजू सेमसन ने संजू सेमसन इस बार भी आफ वाल ही मिली इसलिए काफी अच्छा स्ट्रेंट रहे कहला है और वाई इस दोवर में काफी ज्यादा रहना आता हुए अभी तक दोस्तों भी हमें संबल के खलना होगा क्योंकि सारी की सारी फिल्डिंग अभी बाउंटरी पे लगी हुई है और इस बार काफी अच्छा स्ट्रेंट ड्राव कहला फिल्डर को हिल्डा का भी मौका नहीं मिला और चार रन आज संजू सेमसन काफी ज्यादा अच्छे स्ट्रेंट ड्राव खेल रहे है तो गाई जभी देखते देखते 34 बोल्स पे 70 रंस पे बहुत चुके संजू सेमसन एक बार फिर से आफ व्ली बॉल मिली पर इस बार पिछे फिल्डर रहे क्या चोकह बचा पाएंगे जी हाँ शिर्फ हकी रख मिला इस बाव स्ट्रेंट ड्राइव किलने की बॉल थी और काफी अच्छा स्ट्रेंट ड्राइव क्यला एंबर फिर से याज कितने सारे स्रेंड ट्राइब केल रहे है भी और संजू सेमसन और सुर्यकुमर यादाओ की 100 रन की पन्रशिप भी हो चुकी है याज आपे काफी खराब बॉलिंग चल रही है भी इसमार पूल सोट केला है पर इसमार एक ही रन मिलेगा हमे तो गाइज अभी सुर्यकु सुर्यकुमर यादाओ सिर्फ 47 पर इसमार लगा दिया और 80 रन पर बहुत चुके हम तो गाइज यहाँ पर सुर्यकुमर यादाओ भी आउट हो चुके यार अभी नया बेट्स में आए दूपक उड़ा लोकी फरिजूशन प्राइए पहला बॉल इसमार शोट बॉल तो थ सब्सक्राइए यहाँ पर तीन रन लेने की कोशिश करूगा और आसानी से तीन रन मिल जाएंगे हमें इस बार भी फ्लिक खेला हैं मिड़ विकट की और पर अच्छा किया कि मना किया मतना रन आउट हो जाते हैं तो गाइज अभी संजू सेम्शन नर्वस नाइंटी स्पे तो गाइज अभी इंडिया को जीत के लिए 20 ओवर में 122 रन्स चाहिए जीत के लिए इसमार काफी अच्छा स्रेंड ड्राइव एक फिर से चोका बटर लिया है अभी संजू सेम्शन 95 रन्स पे पहुंच चुके है यार एक और वीकेट गीर चुके है अभी सार्दूल ठाक पूर भी आउट हो चुते है और नए बेट्स में आए दिपक चाहर अभी हम 98 रन्स पे खेल रहे है इस बार काफी अच्छा स्टेंड ड्राइव खेला स्टम्स के बगल से गई और वाई इस चोके के साथ हमारा पिसरे मेंच में सतक मना लिया है यार पे संजू सेम्शन ने फिलर के माधी में से पर यार एकी रन मिला तो दोस्तों अभी इंडिया का स्कोर हुआ है 35 ओवर पे 280 रन्स जीत के लिए 311 रन्स मना दे इस बार भी सीथा फिलर के आच में जाएगा जो की डिपक चाहर काफी अच्छा साथ दे रहे है अभी तक इस बार उठा के केला है इ दूसरा चतका संजु सेंसन का इस में जाएगा अगर संजु सेंसन यह मुकामला चीता दे तो इंडिया को इस बार इस बार पी अच्छी कवर्टर के लिए पिछे फिल्डर है क्या रोक पाएंगे वह यह रोक लिया है और दोरन अमे आसानी से मिल जाएंगे लास्ट बॉल लास्ट बॉल में में सिंगल लेने की ट्राय करूगा क्योंकि कम से कंब स्ट्राइक रहे निपर के ऐसकी पास पर इसमार काफा अच्छा सोन क्वेंट खेला संजु सेंसन का है इसमार स्टेट में कहला है और रस दोरन चुना रहनों क्योंका तर करूब बहुत ही चोटा है इसलिए एकी रभ मिला इंडिया को जित के लिए 80 बॉल्स पे 78 रब्स मना दें एक बार फिर से च्ट्रेट में क्या जाए इस बार काफी ज्यादा रफ्तर से बोल गई है पर यहार इस बार भी शिर्फ एकी रभ मिला उगाई जब भी स्ट्रेट में कोई भी फिल्डर बाउंट्री पे नहीं है इसलिए में थोड़ा उटाने की कोशिश करूगा इस बार उठा के खेला है क्या दूर पाए पाएगी यहां पर जी आ यहां पर एक और चक्का बटर लिया है संजू सेंशन यह तीसरा चक्का इस मेट में उसका आई यह देखिए तीसरा चक्का कुछ इस बकर से आया काफी दूर गई थी बॉल काफी उच्ची भी गई थी दोस्तों भी 75 बॉल्स पे 71 रंस चाहिए इंडिया को इस बार मिनोफ के उपर से उठा के खेला है पिछे कोई फिल्डर नहीं है इसलिए आसानी से हमें चेहर रं मिल जाएंगे इस बार काफी दूर गई थी बॉल भी संजू सेंशन का स्कौर हो चुका है वार्ड़नेडेड एम थर्टी रंस एटी 68 बॉल पे यह देखिए यह जाया है इस बार काफी अच्छा कर्ड खेला काफी अच्छी सोट्स याँ पे और नोरन मिल जाएंगे वे इस बार काफी आशा स्रेटर राव प्ड़ ला फिचल सेंडर के सामने और नोरन खेलने की क्योसीश करूंगा आए औरो अशानी से मिल जाएंगे इस आपी अच्य पर बोल्स पर 59 रंस चाहिए इस बार मीड़ोफ क्योवर क्यला है माप करना भाई काफी जज़ा स्ट्रेट नहीं थी और चार रन मिल जाएंगे हमें अभी 140 रंस पर चुके भाई सब्सक्रापी इसी बेटिंग अक्यले यह में में बनाया रखा है इस में पाई इस बार फ्लि करने जी नहीं यहाँ पर काफी गोली की रफ्तर से बोल गई यह भी वाई संजू सेम्संग का स्कॉर हो चुका है 148 रंस संजू सेम्शन को 150 रं मना ले में कोई भी नहीं रोप सकता ऐसा लग रहा है इस में तो गाई जबी 150 रं मनाने में शिर्फ एकी रंड चाहिए इस ब वाई आज संजू सेम्शन की तालीब करनी होगी अक्यले वेट्समेन है जीस ने यह मेत को मनाए रखा है अभी तक इस बार केला था पर वाई इस बार काफी अच्छी टाइमिंग हुई और एक बार फिर से तार रं मिल गए अभी स्रेड राउं दे ग्राउंड में यार यह मुकाबला काफी मज़ेदार रहा है अभी तक दोस्तों अभी 10 रंस चाहिए अखरी 10 रंस चाहिए 32 बोल्स पे इस बार नो बोल मिली है सुल्टोस भी थी आई ने दो रंस की चोसिस करोगा सायन मिले तो यहार दो रंस तो नहीं मिल पाएंगे हमें यहां पर दिपक चाहर आखिर में 9 रं मना लिए और इंडिया ने यह मुकाबला जीत लिए 4 विकेट से जिसने संजु सेम्शन ने खाफी अच्छी बेटिंग दी यहां पर संजु सेम्शन की मदोला दी यह मेच जीता है इंडिया संजु सेम्शन इस मेच में प्लेयर ऑब दे मेच रहे जिसने 88 गेंदो में 164 रंस मनाए और उसका साथ अच्छा दिया दिपक चाहर ने जिसने 46 मुल्स पे 49 रं नोटाउन मनाए और इंडिया ने यह मुकाबला चार विकेट से जीत लिया है तो दोस्तों यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब और इस व पॉलो कर देना तो मिलते आपको अब ले वीडियो में तब तत के लिए गुड़ बाए